हेलो गाइज, वेलकम बैक टू मै चैनल आजा हमी एनिमल किंग्डम को पार्ट वान लेक्चर मा छाऊं या देखी योटा नया सिरीज स्टार्ट हुँँचा जसमा हमी हरेक फाइलम को कारेक्टिस्टिक्स देखे लिए रग्रूप को डिविजन सम्मा जान छाऊं यो फाइलम प्रोटोजवा को लागी अतिने रिक्वेस्ट आको छा जो योच योटा डिमांड वीडियो हुए ना रसमा चाहि महले फाइलम किंग्डम को लागी सोब कुरा इंक्लूड गरेको छुँँँँचा लेट स स्टार्ट फाइलम प्रोटोजवा शुरू करनू वन्दा पईले सबसे पईला चे एनिमल किंडम लाइक क्लासिफिकेशन को आधार मा डिवाइड गरूँ क्लासिफिकेशन चार्थ बनाम तेशको है ना सो यू क्लासिफिकेशन चार्थ बाटा हमीलाई चे कि उन्छा आज ओ होल मा जेनरल कार्क्रिस्टिक शरू फाइलम डिफ्रेंट फाइलम शरू प्रोटोजवा पोरिफेरा शेलेंटो डेटा याँ देखिल ये र कोड़ डेटा सम्मगो जेनरल कार्क्रिस्टिक शरू याद हुन छा पच्छी चाहें हरेको हामी की गर्छों ब्रिष्टित जानकारी ली चाहें हरेको इन्देफ्ट मा जान्छों पहला आमी क्लासिफिकेशन चार्ट को बनाम है सबसे पहला अनिमल किंडम चाहें ग्रूप अनिमल या लाइचे हामी लेके गरना सक्छों दुई वटा भाग मा डिवाइड गरना सक्छों ईसको बेसिस की उन्चा तब आमी ले इसको बेसिस लेका चाहें सेल को Number, सेल एउटा छा की Multiple छा सो एउटा छा बने Unicellular Multiple छा बने Multicellular सबले ठावाखो सो Unicellular भाको लए चै हमिले बनेयो Protozoa तो जसो को Multicellular थे तिन इं लए हमिले नाम दियो means Metazoa ठीक्छा सबिधा स्यास मा की रह छा यसमा Cell को Number को Basebane सो यदी unicellular चा वने तेला आमले के वने हो unicellular protozoa आमा राखे हो यदी multicellular चा वने तेला हमीले के मा राखे हो metazoa आमा ठीक्चा अब आमरो तेस्पचाडी metazoa जस्मा multicell organism चरू चन तेला एपनी दुयोटा भाग मा डिवाइड गरे हो किना अंदा खेरी जती पनी multicell organism अरू चन तीनी हरू सब माँ चेकिये बाचाई ना cell को फर्मेशन बाचाई ना cell को फर्मेशन चरू टिस्यू को फर्मेशन बाचाई ना यह राता यो केस मा के बाखो चा सो देरार शर्टेन फाइलम ऑफ और्गेनिजम अथवा ग्रूप ऑफ अर्गेनिजम जसमा शेल चा तरत तिनेरू एग्रिगेट पहरा पशेका चन सो शेल एग्रिगेशन को कंसेप्ट है ना बडी प्लान को कंसेप्ट हेरा चेनो भने आई भनने बटन मा ब्लिंक भाको पहला त्यो वीडियो रहा जुलोजी चैप्टर वान को क्लासिफिकेशन ऑफ अनिमल्स को माले सब त्यो आज होल मा सब को यहदी सेल चाइँ एक्रीगेट भर मात्र बशयाचा एक जूट भर काम मात्र गरी रहाचा तरह तिन्योरी फ्यूज भायरे यहँटा सटेन टिस्यू को ग्रूप बने चैने वने तिन्योर्चे टिस्यू नन फर्मिंग ग्रूप लाई आमिले नाम दियेगा अशो रशयू पिंग जाटा भर मेंठा लुझ रह जो खुर्च अ कि नुख殼त हो है निकिस्यू क्टिस्यू थे अक्रीमे 1-0-0-0-0-10-500-0-0-0-5-0-0-000-0-2-0-2-0-0-2-0-0-0-0-0-0-5-0-0-5-0-0-0-2-0-1-0-2-0-0-0-0-4-0-0-0-2-0-0-0-4-0-0-1-0-0-0-0-2-0-0-0 तेस पसाड़ी अब फॉर्दर यू मेटा जोल आई हामी ले दुयोटा भाग मा डिवाइड कना सक्षूं का सरी अब अईले हामी ले के को बेसिस लिन चाँ अईले हामरोज सिमेट्री को बेसिस मा रेडियल सिमेट्री चाँवने रेडियेटा यदि बाईलेट्रल सिमेट्री चाँवने बाईलेट्री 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 चाँवन दू योटा भाग मा डिवाइड गरे का छों दू योटा भाग मा यह उटा छा प्रोटोस्टोमिक और को छा डूटेरोस्टोमिक एसको कंसेप्प पनी महीले फर्स्ट लेक्चर में भनी सागे तो वीडियो एरदाउन छाए अवा प्रोटोस्टोमिक रा डूटेरोस्टोमिक भनी पची चाए एसमा चे मा शॉट मा वन्दीन चू एसमा की हुँँचा ब्लास्टो-4 माउथ मा डेवलपमेंट हुँँचा यदि ब्लास्टो-4 डेवलप्स इन्टू माउथ तेस्तो खालको अर्गैनिजम अथा तेस्तो खालको कॉंडिशन ले बन्चा प्रोटोस्टोमिक रा जस्मा ब्लास्टो-4 एन्टू-4 डेवलपमेंट हुँचा अथवा क्लोकल एपर्चर मा डेवलप हुँचा किना हरेक अर्गैनिजम मा ते एन्ना यादी एन्ना सथवा क्लोकल एपर्चर को फर्माट डेवलपमेंट हुँचा तेस्तो खालको ले बनिशा डिव्टेर इस्टोमिक अने अब यहां आम्रो जुन प्रोटो इस्टोमिक छा त्यो प्रोटो स्टोमिक लाई सिलम को प्रिजेंस एप्सेंस यादी टू सिलम फाल्स सिलम अथवा तेसमा एप्सेंस अब सिलम छा वने तेसको आधार मा प्रोटो स्टोमिक लाई तीनोदा भाग मा डिवाइड गरना सकीननझा यादी चहिअना वने लुछ शिलमेट यादी फाल्स छा बने स्यूदो सिलमेट तेस पसाड़ी यदी ट्रू छा वने यू सिलमेटा र ड्यूटेरो इस्टोमिक को केस माँ चाएं येस माँ सौब को अर्गेनिजम यो ड्यूटेरो इस्टोमिक वित्र जाती पनी फाइलम इंक्लूड उन्चा तीनी हरू सौब को सिलम को टाइप एउटे उन्चा सौब मां की हून्चा ट्रू सिलम ने पाइण चाएं चाएं यांको जाती पनी चाएं यू सिलम मेटा ने चाएं अब हेर एस मां की हून्चा यो यू सिलम मेटा यू सिलम मेटा माचे की हून्चा सेम कुरा है नहीं यहां हुने यू सिले मेटा को टाइप रहे यहां हुने यू सिले मेटा को टाइप को लागी एसमा हुने यू सिले माला भनीन छा आमरो साइजो सिलस साइजो सिलस रहा आमरो ड्यूटेर स्ट्रोमिक मा प्रिजेंट हुने साइज कुन टाइब को पाइँछ त्यू शिलमे टू सिलम तो इसमा पाइँछ इन्टेरो सिलस इसको बारे मां सब महिले प्रिवेस वीडियो में भनी सके छो जो लोजी पाट वान वीडियो मां है दा आई बोटन मां क्लिक अगी गरेको ती वीडियो सब एरे रहा गरने सब कुरात इसमा एक्स्प्रेन गराएँछ यहां चाहिए एज होल मां चार्ट बनाको अब यहां यहां यू सिलमेटा मां यूटा चा साइज उसिलस टाइप और को छा इंटेरो सिलस टाइप अब यू भीत्रपण ने काहिए बारे में कुरा गरों कुन-कुन फाइलम यू भीत्रपण चाहिए एस बाटा की होंच आमेले उटा शोटेन आउट ग्रोथ आउटलूप ता ए हैना सक्सम नी आउटलूक गिरना सक्षों कि कुन फाईलम केमा पड़ छा इना सबसे बहुता इक ता डिविजन करो एनिमल्ये किंडम लाइज चेल यूनिसेलर छा आथ्वा मॉल्टीसेलर छा टिशु फर्मीजन, येदि चेल, एग्रीघर बस रखेल्ही हो फम्क्ट शनल कोडिवाइंट वर्माल भाग्माल collect शल्घ हो चतकना उम्क्ट जा Ana मेटाजु ला ये पानि फत्त नोक्षिज अली पानियोः Carney ॔स वानियोथ च्छिकेल कोडिवाशी अल mapped बोल्य। रेडियल सिमे्ट्री भाँ र दूआता भाग मां डिवाईट गना सखीं के टार मां प्रोटो-ेटोस्टोमीं थे पॉटो-ेस्टोमीं खाइने सीलम को presence, absence, true sealum, false sealum तियसको आधार माचे चा oscillomate, pseudosilomate रदुसilomate that is uosilomate रप्रोटोज़मिक मा पाईने वहने को syosilus type हो syosilus type हो रप्रोटोज़मिक मा पाईने वहने को अब एशको दुई टाल लेक्चर मा अमें कम्प्लेट गड़्चों प्रोटो जवा दुई देखी तीन लेक्चर समझाने सक्षा तेस्वा चाड़ी आमरो प्यारा जवा 10 मां सेल अग्रिगेट भरा मात्र बसीडा छा तो सब्राइ थाबा को होला अब प्रोटो पोरिफेरा थाखी अब मेर वीडियो मा पनि आऊँछा कतीना कती तो प्रोटो लागी पोरिफेरा मा की होंचा सिंप्ली स्पोन्जो शील युटा काविटी फ़र्मेशन होंचा मल्टी सल भाई पनि केछा सेल हरु एग्रिगेट भरावच आचा शेल एग्रिगेशन टाइप मा पड़ेको रेडियेटा रेडियेटा मा चे दू योटा पर से योटा चामरों सिलेंटरेटा शेलेंटरेटा योटा फ़न फैक्ट हो कि अथवा गोकनेव को फैक्ट हो कि वंदा खेरी जती पनी ऑर्गेशन सबस्ट्राटम में एटाच चाओ हैना सीगो बेड मा गरेटा चाओने चाथी पनी इम्मुवेवल अथवा सेसाइल अर्गेनिजम सरुछा सबको कियोंचा रेडियल सिमेट्री हुँँचा योकुरा याद राखने सो शेलेंटरेटा मा हाइड्रा अरुको एक्जाम्पल याद राखनू परे यानि औरको छा टेनो फोरा यो योटा नया कुराओ तो येसको बारे मा चुटे वीडियो को लेक्चर मा स्पेशल राखने हैना सस्पेंस करोक मा और बाइलेटरा मा योटा प्रोटोस्टोमिक ड्यूतरिस्टोमिक तो एथा पर डिजाम और सीलेमेट मा आमरो पर्छा प्लाटी हलमेंथिस प्लाटी हलमेंथ तिसपसाड़ियो येस मा पर्छा आमरो एलेशल लमेंथिस्टो शीलेमेट मा तेस्वा साड़ आउँछ ट्रू सिलम मा परने वे निको आमरो तीनटा पर्छ यो विद्र केके पर्छ एनि लीडा ग्रूप पर्छ फाइलम आर्थ्रो पोडा पर्छ अनि मलस्का पर्छ ठीक चा ये ना यो ग्रूप भाई अनि या ड्यूटे रिस्ट्रोमिक माज एक के पर्छ आमरो इसमा पनी तीनोटा पर्छ आ केके पर्छ आ इसमा पर्छ आमरो इकाईनो डर माटा इसमा पर्छ आमरो हेमी कोड़ डेटा इसमा पर्छ आमरो कोड़ डेटा ठीक्छा, सो यह भायो, आम्रो जुन जुन फाइलाम इंक्लूडेट छा त्यो ताली फेरी बन देऊं, है ना, सो प्रोटो जोवा यूनिसेललर भागो आरे लेगा दा, यहां प्रोटो जोवा आम्रो के मा पर्यो, इसमा पर्यो परिफेरामा सेल एग्रीगेशन मात्रव हां, सो परिफेरा पैराजवो आमा पर्यो, है ना, यूव मेटाजवा टीसी को डेवलप्मेंट छा, रेडियल सिमेट्रीक एके माँ छ, सेलेंटेरेडा र टेनोफेरामा, सो यू दुटाय फाइलाम यहां एसमा पर्छा, हैना, प्र अनित एस पचाड़ी आम्रो S मा के समा के पड़छा, U-cellumate, that is true cellum, S मा कस्तो टाइप को उन्छा, इंटेरो सिलस, इंटेरो सिलस मा कुणगुन पड़छा, इकाइनो डर्माटा, हेमी कोड़ डेटा, र कोड़ डेटा, इसारी सिलमपनी छुटे आनों सक्यो, पहला कसको के डेवलप्मेंट उन्छा, यो चार्ट अब स्क्रिन्शॉट गर दी दाऊंचा, महसाइड़ अट्छू, स्क्रिन्शॉट गरि सगे पाँछी, अब अब अबReally प्रिटोजॉआ ओफीसियली स्टार्ट करों, अबा अमी पुड़ गरों भाइलम प्रिटोजॉए को बारेमा, इसह पास माईनों के गर चूऊं जंरल माअचको गर चूँह, थेखचा, अब जेनरल कार्क्रिक्टिक्स को वाल मा शुरू करूं सबसे पहला, जेनरल कार्क्रिक्स बुझनु वन्दा पहला, यो प्रोटो जूआ के बाटा बने को चा, तो ग्रीक वर्ड, दुना ग्रीक वर्ड मिले रहें बने को चा वन इज प्रोटो एंड अनुदर वान इज जुवा जुवालाई जून बने कुछा ठीक चा? तो प्रोटो प्लास जून लेके बनायो प्रोटो जुवा बनायो रप्रोटो जुवा मा प्रोटो मीन्स फर्स्ट और प्रिमिटिव फॉस्ट और प्रिमिटिव ना अनी जुन मिन्स ऐनिमल सो प्रोटोजवा लाके वन चाहा हामरो फ्रस्ट ऐनिमल पहीलो ऐनिमल उन चाहिन चबसे पहला और्थ माँझे फॉस्ट उर्गेनिजमस को आधार मां लिना सकीं चाहा इसको आधर्मा यहां बटा हमिले first characteristics तर डिटर्माइन गरने सक्यों अधिको classification chart है नहीं होंदा खेरी तेसमा के बात उता unicellular organism भित्र परेगो थे हो है ना unicellular बने पची protozoa बने बुझे का थे हो so unicellular characteristics डिटर्माइन बहे आले हो simple and primitive forms एसको हमिले जुन वर्ड को division बाट है रिया ले हो कि proto means first or primitive zone means animal so यो first character बुझे हो first character बुझे हो so एसमा के बने चाए unicellular simple and primitive forms that means इन यहां चेकियो सबसे पहिलोर simplest form को organism हो जुन चाए और्थ मा डेबलाब भागो तेस पचाड़ी अब एसमा के उन्चा protoplasmic grade of organization उन्चा अब यो भने को पनी मईले first lecture में बनी सगे को चुँ zoology को chapter 1 classification of animals मा मईले तेसको बारे में डिसकास गराया थे तरपन यहां हलका बन्दियों protoplasmic grade of organization मा चेकिये उन्चा येसमा उन्चा जुन एउटे cell बित्रकंफाइंड बारे येउटे ही cell को बाउंडरी बित्रकंफाइंड बारे सब फंक्शन चरू उन्चा बने पछी respiration, digestion, excretion सब life supporting function चरू जेकिये हुन्चा येउटे ही cell बित्रा हुन्चा तेस्तो खाल को फ़म लाइकिये बनींचा protoplasmic किना अंदा खेरी यो unicellar भायपने येला आमले cellular grade मा किना लेको किना अंदा खेरी एसमा cell aggregation को फ़म चाहिना एसमा के मात्रा चा उटे ही cell चा जस्तो यदी आमी एमी बागु केस लिंचा बने हैना एमी बागु केस मा लिंचा बने योज यो कि वह एसको plasma membrane हैना so plasma membrane भीत्रा इसको सॉब function हुँँचा so के के function हुँचा सबसे पहला respiration हुँचा so respiration और excretion simple के हुँचा diffusion process बाटा so respiration को लागी के आयो या बटे हम रहो oxygen चाहिए हो हैना आमी बालाई so simply के हुँचा इसको cell surface बाटा oxygen भीत्राच छिट्छा so by diffusion process रो excretory process जाती जोस्त आम लेकुँचा ना चाहिए प्रोड़क्ट या फर्मेशन भाचा बने तेलाई फालने कामपनी के हुँचा simple diffusion process बाटा हुँचा और को digestion process so digestion के छा intracellular by the formation of food vacuum so एसको माँ चेक्किये छा यादी बाइर कुणे खाना आयोरे अमीवा को food आयोरे अब एसले के गर्छा ता आपनो जुन यो plasma membrane को layer तेला invaginate गर्छा शरी invaginament निस खाल्टो बनाऊँचा तेसपचाडी के हुँचा यो खाना यो बित्रा पसे रह अब एले आठनो बाइर को plasma membrane बंद गर्छा याँ एउटा structure को formation उँचा जसको बित्रा खाना उँचा तेस structure ला उनीचा आमरो food vacuole ठीक्चा? food vacuole को formation बाटके हुँचा digestion उँचा intracellular means inside cell so यो cell भो inside cell digestion process अकर वह रहाचा digestion intracellular by the formation of food vacuole के गर्छा? खाना देख्यों इन्वेजिनेट गर्छा इसको वीडियो अरुपनी छा YouTube मा देरे वीडियो छा कसरी अमी बाले आफनो वरी पर यो खाना लिए चा तेसार के गर्छा पहला यो खाना देखने भीदगे तेला घहर चा किनानी या खाल्टो डेवलपमेंट गर्छा इन्वेजिनेट गर्टेला के गर्छा आफनो फेरी प्लाज्मा मेंब्रेन बाहर बाटा बंद गर्नी चा तेसे स्लोडराइजेशन प्रोसेस बाटा वो फूड व्याक्योल वाघाजेशन को आफनी इने अर्को केस्पामनी के ओंछ इने अरको केस्पामनी के होंच डाइजेशन को केस्पामनी इन्यरको पनी यह अरको पनी एसेडिक देखी basic medium मा ट्रांसफर होंच वह बहुने कि आमले खाना घाए आमरों स्ट्रोमक मा पूगेगो खाना के मा चेंज उन्छा, पहला एसीडिक तेसपछारी इंटेस्टाइन मा पूगी सकिपपाछी, तयो के बायो बेसिक स्टेट मा कंबर्ट हुन्छा, होगे यहना, स्ट्रोमक मा जानता एसीडिक, आसील को कंसेंट्रेशन कारें लेगादा तेस पर consumption आमरीं इंजाइम सर्क कारें लेगरदा की होंचा ती सोERO BASIC मा काई चेंज होंचा सो इसमा पनी की होंचा चेंज फ्रम AGMIC TO BASIC इन acompan मा की होंचा AC fatigue to basic फरम मा चेंज होंचा ठीक चा इस fatty इन आरकोbai तोर परहाईजैटीक को पहर फर्म मा पनी बशा र इस्पेस़ली most प्रबाइबली जैले पन के हुँंचा इंडो पयरसाइटिक के फर्म मा उँचा इंडो पयरसाइटिक भनेगो क्यों तो इंसाइड दौ इंसाइड दौ बडी ऑप धी होष्ट जो दने ओर सब्सको बड़ी वित्रा हुँँचा, बित्रा हुने पचे की हो इंडो-पैरासाइटिक येसको बारे माँद सब्सक्राइटे डीजीज है पूरे एना एसको पनी आमी कुरा गरछो प्रोटोजों परत। कुणा गर छो एना, so, इंडो पैरसाइटीक मा की उन्छा, आम रो लेस्मेनिया, रेस्मेनिया लेस्स गराऊने आम रो ट्रीफैनोसोमा, आणि आम रो प्लास्मोडियम भायबैक्स, अब आमें चुटे लेक्चर में प्रभाइबली आऊँछा अब आमें कुरा गराँ और कोछ अस्मो रेगुलेशन अस्मो रेगुलेशन का सरी उन्चा ता कंट्रैक्टल व्यक्यूल थूआट गर्छा यह अब ठाउचा ने चुटे पचि जाए अस्मो रेगुलेशन का छुट्टे एक्सीन मां डिसकस गर्छा तो अस्मो रेगुलेशन थाती राखूँँछा जारी रिप्रोडॉडॉक्शन रिप्रोडॉक्शन केछा प्राइमेरली असेक्शुल वन्याचा चुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अरुआ मा यदि इंटर न्युक्ळियर एक्सेंज हुनी तियो चैक ये वो शेक्षल प्रोसेस, तो सेक्षॉडı कासरคะ जानेछा सिन्ग्यामी प्रोसेस बनेपचे ज़्योरलोकोमोट्री स्ट्रक्शर को आदर मान फाइलम मा तीनोडा किसीम को लोकोमेटरी स्ट्रक्शर छा एने अलको अर्गेनिजम्स मा स्यूडोपोडिया, फ्लाजेला, रसीलिया यो पॉइंट किने इंपोर्टेंट भनिको, किने अंदाखरी इसके आधार मा भआएर इसको ग्रूप छुटेगा हुँचा अई, इसके आधार मा, इसके बेशिसमा लोकोमेटरी स्ट्रक्शर्स के बेशिसमा इसको किये हुँचा फर्दर डिवीजन उन्छा ग्रूप अरुमा ठीक चा तेसको बारे मा अमरो नेक्स लेक्षर मा आऊँछा लेक्षर नॉमर टू मा एस पछीको लेक्षर मा तेसको बारे मा अपने हेले राखी राखूँ याद राखने स्यूडो पोडिया फ्लाजेराद शिलिया यो तीन टाइ स्ट्रक्षर को आधार मा बेसिस लोकोमोटरी स्ट्रक्षर को आधार मा यह उटाके मा हुँँचा प्रूटो जोवा मा हुँँचा डिवीजन हामी ग्रूप मा डिवाइड गर्छा हूँ तर औरको कुन फाइलम मा हुँचा एसारी की गरने तर लिंक गर पड़े हुँचा बिशी देने जाश्तो अब लोकोमोटरी स्ट्रक्षर अजे यह उटा और गेनिजम मा हुँचा फाइलम मा हुँचा त्यो फाइलम कुन होता ऐनिलिडा एनिलिडा भने फाइलम मा पनि के हुँचा लोकोमोटरी स्ट्रक्षर चे आधार मा डिविजन हुचा यह उटा यह भाईव राड़ाईजेस्ण को लाइबढ़ने यह लिंक गर याद राखने यह उटेको बाट आम्ले दुटा यह आधारने सक्यों डाइजेशन इंट्रासेलूलर अरू कुन मा आँछा इंट्रासेललर तो किना भए किना अंदा खेर यो यूनिसेललर भए यूनिसेललर ग्रूप तो यूटा मात्रा शा दाट इस प्रोटोजवा फाइलम तर अरको कुन चा था अरको इस पचरी ठेकके पचाडिया में पढ़ चाओ जसको पोरिफेरा पोरिफेरा को एक्जामपल ले में स्पोंजेश इजी हुँँँचा सो इस्पोंजेश मा के भणेगो थे तो माइले त्यसमा सिंप्ली इस अरी के भण चा त्यसको बड़ी प्लान पढ़ा हुँँदा खेरी ये सरी त्यले के गरचे उटा क्यावीटी बनाऊँचा ने सेल एग्रिगेशन भूँँचा माईले किना त्यो छुटे आगो तब है पैराजोआ सो अगी को क्लासिफिकेशन को चार्ट मा सो त्यसमा के बने थे ता जुन यो बिच्चा को ग्याप हुँचा त्यो शीलस स्पोंजो सील मस्टली एल्ले चे के गरचा सेल को थू बाटे इंट्रासेललर प्रोसेस बाटे डाइजेशन अकर गराऊँचा तरह कईले इन अरुको मा मस्टली हेरने हो तरह एल्ले यो स्पोंजो सील बाट पनी डाइजेशन फेनोमेन गर रहाँचा क्याविटी बाट तरह प्राइमेरिली एल्ले पनी के बाट डाइजेशन गरचा इंट्रासेललर प्रोसेस बाट गरचा डाइजेशन इंट्रासेललर हुनचा यह सरी के गरने लिंग कर पड़ा है सजिल लुनचा जनरल कारेटरिस्टिक्स बुझो अब अस्मोरेगुलेशन को बारे मा कुरा गरो अस्मोरेगुलेशन अस्मोरेगुलेशन मने को सिंपली के ओता water and salt कंसेंट्रेशन के गरचा मेंटेन्ज़ गरचा बड़ी मा so, the process of maintenance of water and salt कंसेंट्रेशन in the body is said to be अस्मोरेगुलेशन अस्मोरेगुलेशन फेनोमेनन भुझनों बानधा पइला यो टर्म याद राखनों परचा यो टर्म जैंकी हो अस्मोरारीटी chemistry मा यदी molarity पड़े को छा वने तेस्मा यहाँ चाहिए तेस्ते गरेड osmolarity हो osmolarity means concentration of salt concentration of salt denote गरचा कुने पनी solution मा कती concentrated salt यदी marine को एरचा वने fresh water मा एरचा वने pure form मा आता छाहिए न दिस्टिल्ड water भाएपो salt को concentration खम हुने हो fresh water मा पनी salt गो 13% यहाँ न चाहिए न so concentration of salt लाइक के बनचा osmolarity यह सानो टम चाहिए याद दाखने यहाँ चाहिए अमले उटा comparison गरने हेल पुन चाहिए यहाँ याद गरने यहाँ यहाँ आस्मा रिगुलेशन बाइदा very important चाहिए यहाँ यहाँ धेरे क्वेशन अरुचा है त्यों क्वेशन अब यह बुजे पचि त्यों क्वेशन पनी गरोगा है ना so osmolarity मीन्स सिंपली कंसंट्रेशन अफ साल्ट यहाँ यूनिट के उंचा यहाँ यूनिट हूंचा osmol per litre ठिक सांट मीली को फ़मा लिन्च यहाँ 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 यादी यहले यहले हम अब स्मोल के लिन्ध हो था millI-liter लिन्ध हो यहाँ यह आनि त्यस प्शारी osmolarity लहाँ को ने को यूनिट यहाँ यहाँ अंवु केरसे हो, यह एंवाइरलमेंट लिन्ड मेंठा की लिम्स tyvo, यह वुट्रा इंव्यरूमेंट लिन्ड में अवु जु क्योप सुस्छी लिए मंथे को स्कर ब कर् मौंधे मिर्मा का गूठ को टांब्स से शिक लिए अब यो ऐस्मोलारिटी कंसेट बाट बूजी सके पचे एग्रिगेट मा शॉटेन वैलू याद राखना सकीन चाँ फ्रेश्वाटर को लागी ऐस्मोलारिटी को वैलू के हुन चाँ 100 एप्रोक्सिमेटल बने इग्जाक्ट है ना फ्रेश्वाटर को लागी ऐले की उन चाँ अमीले यूटा क्ये गरना सक्छेँ शुटाप गरना सक्छेँ ना वट आमा ले के करना सक्छाँ डिवीजन गरना सक्छँ जस्तो यह एत् właściwie एस मा ओस्मोलाइटी वहने को concentration of salt एती बोड़ी एती कम त्यां बटा आमी ले osmosis process याद राखना सक्षों है ना सुई या रहा फ्रेश वाटर कती हुँचा 100 हुँचा और अमीबा को भीत्र प्रिजेंट भागो cytoplasm साइटो प्लाजम को कती concentration हुँचा साल्ट को कंसेंट्रेशन हुँचा 300 भने पाचि या बटा इसर है दा खेरी फ्रेश वाटर मा प्रिजेंट भागो concentration of salt भन्दा चे किये चा अमीबा मा तीन कुना बढ़ी चा यह ना 300 यो क्यो यो चुम माले लेखेगो यो क्यो अस्मोलाइर्टी हो that determines concentration of salt भने पाचि अमीबा भीत्र concentration of salt बढ़ी चा को बन्दा fresh water भन्दा अब यो कंसेप्ट मेलाई मा यह यह सिंप्ली ती अस्मोसिस प्रोसेश बाढ़र बुड़ाँ चुम बोट में आम पढ़ चाँ यादी आमीले semi-permeable membrane राखेचाँ यादी बिच्चामा हमले semi-permeable membrane राखेचाँ यह यह दू योटा किसीम को लिक्वीड चाँ योटा यह वन्ने लिक्वीड और को भी वन्ने लिक्वीड सपोज गरो है ना रह एता पटी को सपोज एसमा चाए आमरो चा 100 osmolarity वाखो चाँ योटा यह लिक्वीड चाए आनि यह लिक्वीड जाए 300 osmolarity वाखो चाँ यह मां सोधियो movement of water कता वटा कता हुँँचा movement of water कता वटा हुँँचा है ना यह question हलका हाफी सोचदा हुँचा जाना salt को concentration body चा त्या need of water body हुँँचा है ना यह चै आमिले अमरो daily life lesson लिना सक्षा हुँँचा है यादी कुण्ये नूनिले कुरा खाचा हुँँचा हुँँचा हुँचा है बड़ी ले homeostasis maintain को लागी body तिर्खा लगाँँचा जब बड़ी तिर्खा लगाँ चार तो पड़ी तिर्खा लागी सगे पथी चाहें हम रो की हुँँचा थेसमा movement of water हुणू परे ना जा साल्ट को concentration बड़ी हुँचा तेललाई homeostasis गर्नको लागी आमीले पानी दिन चाहूँ जो यो केसमा कुण मा water body चाहा अत्वा simply आमीले जून osmosis process पड़ेगा हुँचाहू तेसमा के हुँचा higher concentration देखी lower concentration through a semi-permeable membrane osmosis is defined as the movement of certain soluble particles अत्वा solvent from higher concentration to the lower concentration through semi-permeable membrane बिच्चामा के हुँचाहू पड़ेगा? semi-permeable membrane उने पड़ेगा हुँचाहू यदि चाहिना वने simply movement भाया चाहा ने diffusion पड़ेगा हुँचाहू होगे ना, scent यह उटा कुणा मा गरेगा हुँचा, scent diffuse भाया और को कुणा समपूग चाहू सेम तेह कुरा हुँचाहू कुण मा वाटर को कंसंट्रेशन बड़ी चाह? यह समा salt को कंसंट्रेशन काम चाह, तेह वाटर को कंसंट्रेशन बड़ी हुँचाहू सो यो केस मा कता चा, वाटर को कंसंट्रेशन बड़ी कसमा चा, एक कॉंपोनेंट मा, एसमा वाटर कंसंट्रेशन बड़ी चा, और बी कॉंपोनेंट मा किन अंदा खरी एसमा नून बड़ी बो, डिलेटिवली, वाटर कंसंट्रेशन कम चा, सो मुव्मेंट अफ वाटर काहा बित्र चिरना थाले फ्रेश वाटर अवा अमीवा को बड़ी बित्र चरी मजाले चिरी राच सो अब यदी अब यशको जवसमा होमियोस्टाइसिस मेंटेन हुदेन अस्मोटिक प्रेसर मेंटेन हुदेन तावसमा पानी गई रहां चा रहे उटा फन फैक्ट अथा सजीलो वायो आमीलाई कि अमीवा र जत्ती पनी अरू अर्गेनिजम चान जुन पनी लीविंग अर्गेनिजम चा सोब को जुन आमीले अदी बलड प्लाजमा लिन चाऊ अथा बड़ी को साइटो प्लाजम कंटेन्ट अर्गेन चाऊ अधा तियो सब को के उन्चा अस्मोलाईटी 300 ने लिन्चाऊ सब को जुन पनी लीविंग अर्गेनिजम चाऊ आम्रो बड़ी को बलड मा पनी प्लिजेन्ट भाको लाईग पनी कती लिन्चाऊ 300 ने लिन्चाऊ ठीक्षा यो गुर्या याद राखने जा तिपनी अनिमल किंग्डम मा लिविंग अर्गेनिजम चाऊ सब को के उन्चाऊ स्मोलाईटी 300 हुन्चा ठीक्षा यामले एप्रोक्स वैलू लेको अब के वाई फ्रेश्वाटर के गर राचा भीत्र गई राचा ठीक्षा यादी यो फ्रेश्वाटर भीत्र जादा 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 अल्टीमेटली के हुन्चा अम इवा फूल्चा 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 अनि बर्स्ट आउट हुने कंडिशन आऊँछा सो त्यो प्रिवेंट गरना को लागी यादी यावटा नया स्ट्रक्षर डेवलप उन्चा जल्लाय किये भनेंचा जल्लाय हामरो भनेंचा कॉन्ट्राक्टाइल्वेक्यूल ले देनोर्ड गरे अले सो थे नोया स्ट्रक्षर कीना डेवलप्मेंट हागो यादीन लिविंग ओ ओ हो are बाइक वुश्ग आ रूपन थोचके यो रिलेटिडर शो ऐलिए कान्फिूज नहीं आउंड और नियुँके रिष्टाइस कि युवाद हुँ एले कुछके पुर्य क्लियर हुन चेहा नियुके क्लियर से थी सम्माँ किना उंदा खुरी पानी ली दा ली ली दा ली ली आ कि तियो आवा कंट्रेक्टायल भ्याक्यूल ले लिन चा तेस पछाड़ी एसको साइज की होंचा? बाड़ चा बाड़ चा फेरी बाड़ चा तेस पछाड़ी की होंचा? यो धेरेने ठुलो भाईशेगे पाची यो की होंचा? हमरो प्लाज्मा मेंब्रेन संगा फ्यूज बाड़ जाती पाणी आगो चा तेला बाड़ फाल चा आपनो यो कंट्रेक्टायल भ्याक्यूल फूल चा फेरी फूल ले जानचा पाणी लियर फेरी फाल चा जुन यो पाणी लियर साइज बढ़ने प्रोसेस तेला यहामी बनचाँ डाईस्टोल यहना जुन यो पाणी फालने प्रोसेस यहवड़ा पाणी फाल चाँ फिक्सा? यहाता मीले हर्ट को रिलेटेड पानी पढ़चाँ यहादी हर्ट आम्रो बीट गरदा खेरी expand वे राच होने, dye-Stole, systole dye-Stole, systole सो यहाँ के वे राच, expand वे राच, dye-Stole योधी कुचेर पानी फाली राच होने हैना, shrink down हुनचा, ता पानी फाल दा सो systole, सो यो condition में, यहाँ के चा water सो यह सरी के गरचा, अमी बाले आपनो जयान जगाँछा के उनुण बाटा था बच ठुनुण बाटा आपनो जयान बाचाँछा ये बाटा हमरो famous question शोदिन चा famous question चा question ध्यरे question शोदिन चाँछा बाटा what happens if amoeba is transfer from यह वुटे एग्रिगेट मा्योटा कुस्टन लिहोम अनी कंडिशन दिएुम के वाट के मा लगदा यह वुटे यो कुस्टन वाट आपनस इप अमीवा इस ट्रांसफर फ्म कुस्टन लिहोम पहलो फ्रेश्वाटर देखी मरीन मा दुसरो मरीन देखी fresh water मा तेसरो fresh water देखी distilled water मा यो question नामीन रेखे से जो ने what happens if amoeba is transferred from fresh water देखी मरायन मा transferred के होना मरा एंदेखी फ्रेस मा लगेवनी क्योंच और फ्रेस देखी डिश्टिल्ल माल लगेवने क्योंच तो सिम्कल teilैं प्रेस देखी मरीन मा लगेवन अड़ा लसå लसट मात पीखा प्रेस नोग को डेप्लोपमेंट वो कैंट्रेक्टराल वेक्योल को फेरी marine water आए तो अब क्योझ ऐल्ए, यादी यह ूख कही हुए हमकि आमरो marine water कह सो आब यहले आमी marine water मा राख दिए suggest that पहिल देखी contractor बहुत होलना अब यहले आमरो बनम हैमीबा अब कही होः आमी यादी marine water मा राख सो हने तेस्मा salt को conc novo के हुँँचा बड़ी हुँचा रा मरीन वाटर को लागी ओस्मोलेर्टी एप्रोक्सिमेटली थाउजेंट मानी एको छा ठीक सा थाउजेंट माने को छा अब के हुँचा याँ अब यह किसमा ठेक्के उल्टो वाइदीन चा साल्ट को कॉंसेंट्रेशन को समा बड़ी एमा अब कान बड़ी सो अब कान देगे कान बड़ी मुवडमेट उचा साल्ट को कॉंसेंट्रेशन काम था तो अब कान जांचा बी टू ए मुवडमेंट हुण्धे हुझ खा ले ओलर उल्टो मुवडमेट उचा याँगानी चेंजगर्र्द अब मुवडमेंट कॉतर headay b2a क सो अब क्योंच पानी अमीबाको बड़ी भित्रवाटा बायर जानच यह सरी अनि याँ युटा कुरा के आधाखनू पर चा अमीबाको लागी पानी लिनो भन्दा दिनो सजीलो चा ठीक चा, सो एल्ले पानी लिदाखेरी यो बॉस्ट आउट हुने कंडिशन चो इसको बड़ी भाटा पानी निश्की राचा बने एल्ला कुनेपनी फेटल कंडिशन हुदे न ते भर अब एसको केस मां एल्ले कंट्राक्टल व्यक्यूल चाही देना सो फ्रेश्वाटर देखी मरीन मा जादा आखेरी के हुन्चा क्काट्राक्टल वैक्यूल डिशपियर्जच किना फेल्लागों छो पर्टी न वर पानी फारक परताए न यह समा यह लु सब्सें यख़ण Eh अप्सन मा देग होंच यो कंडिशन मा होंच CW कंट्राक्टायल व्याक्यूल की होंच? इसपियर्श ठीक्छा? यह दी आम लिए फ्रेश्वाटर देखी मराइन मा लाग्षे होनी की होंच? डिससपा अभाल, सूने कोंट्राक्तरा वेक्यूल टिसे हर॰ह ऒर मरीन देखी फ्रेज़वातर मारीन मा यही जाए थे न हुआ तरह फेरी फ्रेज़वातर मा राह unity क्लदि सेखे अभाल मा जून कंडिशन एप्रोपेट हुँचा ठीकाने अब फ्रेश वाटर देखी डिस्टिल्ट वाटर मा लोगयो बने अब क्यों चा फ्रेश वाटर भने को तो तेसमा हरे काइंड अफ नूट्रियन्स शाल्ट को कंसंट्रेशन उस शॉतिन अंच नूटत बनें लुटत बने बने कनिशन मा वरेश डिस्टिल्ट वाटर थे बेण कोन्डिशन मा भलेश बनार अब यह कंडिशन ना बनाँ भाने अब यह जहन घटे रह एप्रोक्स जेरो मां पोगिश है डिफ्रेंस कहती भू जती डिफ्रेंस बढ़े ओ ओ अश्मॉल आएटी मा जती डिफ्रेंस बढ़े ओ त्यत्ती वाटर को डिमांड हुँँचा सो अब यहां तीन्चे को डिफ्रेंच जा त्यत्ती ने बड़ी वाटर की हुँचा भित्रा चीर जा उल्टो भित्रा चीर जा ठीक सा त्यत्ती ने बड़ी भित्रा चीर जा यो आमरो के वो डिस्टिल्ड वाटर योब बड़ी ऑफ एमीबा तो त्यत्ति ने बड़ी जत्ति डिफ्रेंस उन्च अस्मोलाइटी मा तो अस्मोलाइटी ले उल्टो सिंपल भासामा बन दा खेरी के उन्च डिमांड अफ वाटर पनी बनना सक्षों ऐना झिए रहत हाँ पंड़ी दिफ्रेंस बड़ी जानच त्यत्ती के ऊंच डिमांद अफ वाटर पनी बड़ी जान्च औँछ धिरो केस बहुँ धेखिब 3 कांदी तेनस और रिख्रेंस का होँछ काम गर नूं परच्छा को यू केस Dennis water ४ कंट्राक्टाल व्यक्यूल वक्स फास्टर एकदम फास्टव हरेट मा के सा ए त्राक्टावियकूल काम गरका त्राक्ट्राक्यूयद मा यू कन्डीशन पुछो यूा पूछी तो इस्मो रेगुलेशन गट्नुक Gen Hai कल के आमीलाइ यो चोल रिड़ा RBC सोद दीन चा आम रो RBC यदी human blood water निकाले रहा यदी RBC लाइ human blood water निकाले रहा आमली के मा राख देमा राख देमा फ्रेश वाटर मा राख देमा शपज अब गर्ना सकी चा किनाने RBC इसमा फेरी contractile vacuum development उदे ना तो यो RBC के हुँँचा था simply के हुँँचा फ्रेश वाटर मा राख दे आर बीसम आम रो बोडी मा ज़ती अश्मोलार्टी 300 200 रबीसी को 300, फ्रेश्वाडो को 100, यहां बटा कहार चाँ, पानी continuously के गर रहांचा, भित्राओंचा अनि फूल दे जान्चा, फूल दे जान्चा, फूल दे जान्चा फूल दे जान्चा ने अल्टिमेटली आमरों आर्बीसी के बश्ट आउट हुँँँछा, यह केस मा भू के बने, मैरीन को केस मा की हुँँँचा, कंट्राक्टल दिशापियर हुँँचा, तरह सोब मा इस तो उदेना, एक्सेप्शन ता हुँँचा, बाइलोजीज दा साइंस अचेप्शन थाने जा, यह अब मैरीन को केस मा यह उटा एक्जामपल महिले तिसको बारे मा अब आमरो आरबीसी को कुरा चे याद राखना सकियो, किनां दाखिरी आरबीसी मा के चा, आमरो जदी पनी चा, कंट्राक्टल देहा क्यों डेबलोपमेंट हुँचा, पानी लिंच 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 अल्टिमेसली फुटेल जान चा, ठीक्चा, अस्मा रिगुलेशन को केस अब हां हमी कुरा गरों सबसे इंपोर्टेंट टोपिक, बोनस टोपिक बनो, इसको लागी, त्यो हो, इमोर्टल, अमरता को बर्दान, कले पायो, प्रोटोजोन शरुले, कसरी, इने अरुको, इमोर्टालिटी को रहसे जानना को लागी, त्यो अन्धा पहला हमी लिए क्य जम प्लाजम को बारे मां कुरा गरनूँ छा, जचे कल ले दियो, आमरो अगस्ट वाइसमेन ले दियो, अगस्ट वाइसमेन, ठीक्छा, त्यो थेोरी आफ जम प्लाजम ले क्यों बन्चा, जुन आमरो अगस्ट वाइसमेन छा, एल ले क्यों बोडी मां प्लिजेंट भाग को को माद दिवाइड गर दे हो यह उन्ता वणयो जम्प्लाजम ठीक सरले और को क्या बान्योंyon iso somatoplasm so jomplasm somatoplasm so jomplasm भने को जवतिपनी युजै का present हुंती हो jomcells हुरूमा present हुंच jomcells अथभा gametocytes जवतिपनी आमरो body को organezy जुँने रिप्रडॉक्शन संग शोक्रा थे तिन्य लए कि वनने jomcells रत्यों संग associate भागो लए बननने अअबोगी जोर्म सेल्ज हुत судतों मैंसल्सपैकन भागे कुछ अर्गेन दो छा तिनियों को सेल लेके वाणचों है आमीं सॉमयेटिक सेल रतियों शंग शेय के वागो प्लाजम ला बन्चाऊं सुमयेटो प्लाजम ठीक सरी वाय था रहा सो मैटो प्लाजम मा लिएको छो ठीक्षा सो मैटिक सेल चारूम आमरो जम प्लाजम रब SOMANO इवटा क्यं वंद रहा के? अगस्ट वाइज मेज में ले य doğru ये ये युती ऑर्गैनिझम देखी और्को झानए वनद रहा के ? यसतों युदी f1 देखी जम्प्लाजम मत्र गी हुँँच ट्रांस्फर हुँच F1 देखि F2 मा सुमेटो प्लाजम जादेए सुमेटो प्लाजम छे की हुदे न जादेए न पचे हामरो F1 यदी जेनरेशन मा एरने उंदा के दि तो नियुक तो अ रुआ आपी यू जुन एंसेस्टर संगाई रही होके जुन है आमरो मेरो बाबा संगा छा त्यों गता है त्यों पर developed as a यो somatoplasmic cells हरुचान, somatic cells हरुचान, तो तो degenerate भने जाने को है, जोन आम रो liver cells, kidney cells, heart cells, brain cells, तो stop के हो, somatic cells महां पढ़ चाने, तो ultimately degenerate हुचा, तो अल्टिमेटली degenerate हुचा, मांचे मर नू भने को तेही हो, आई ना, तो यदि आमी jamplasm को केस है चाने, जती पनी आम रो gametes formation female gamete, female gamete fuse भायर बनने जाइगोट, तेसमा के दियो तो दान के भायो, somatoplasm को दान भायो, somatoplasm को दान भायो, भायो, तो F1 देखी, F2 जिन्देशन मा के जान चा भने तो, somatoplasm जान चा भने, somatoplasm जा देन, ठीक्चा, तो यो concept बुजी सागे बाची, अब हामी हे रहो, इने अरको केसमा के होंचा, जोन प्रोटो जोन चा अरको केसमा, यदी ता बुजी नर्मल केसमा होंचा, आमरो, jamplasm को traveling होंचा, somatoplasm होदेन, का देखी, योटा जिन्देशन देखी, अरको जिन्देशन दावाहे, अब यदी आमीले, अमीबा को, बाइनेरी फिस्टन को यदी आमीले, यो, यदी कुने mother cell डियो, ठीक्सा, mother cell, योगा आमरो, mother cell, mother cell की उन्थाल चा, ता अब दुई वटा भाग मा, डिवाहे, पहला, nucleus को division होंचा, so nuclear division भायो, nuclear dhuta बन, nucleus dhuta बन्यो, ठीक्सा, यहां के वो, nuclear division, यह न, तेस पसारी के वह, अब वो भायो, आमरो, somatic division, वनिको, cytoplasm को division, ultimately के वनियो, दुई ओटा के वनियो, daughter cells को development भो, यह के वो daughter cells, so यह के होए, आमरो, binary fission, खीक्छा, so आमी ले, यह, प्रोटो जुआ को केस में हर राचा, यह न, बाइनेरी fission भाय राचा, mother cell को nuclear cytoplasmic division भाची के मा, change भाची के मा, daughter cells, दुई ओटा, अब इनियोर को केस मा, के हुँँचा, यह जती पनी, यह, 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 साइटो प्लाजम भाची मा, यह, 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 साइटो प्लाजम भाची को, आपि प्रोटोप्लाजम अधर्टोप्लाजम सें तब्टोप्लाजम में Snanız समेटोप्लाजम हो यो केस मा की गर दिन चा प्रोटोजवा केस मा खेल खेल दिन चा साइटोप्लाजम डवल डोल खेल चा बने पची जॉमप्लाजम पनी खेल चा समेटोप्लाजम पनी खेल चा कून केस मा था जुन आमरो जॉमप्लाजम चा तियो केस मा कर ले खेल चा ता सा साइटो प्लाजम ऑ प्रोटोँ आएक्स एक्स एईDORAL रिप्रोडक्रसीन केसू चय लगतू हो च निद एपको सांटो प्लाजम और समैटोप्लाजम चानिदा इंट ऐको सिंप्ली यो केसमा गए रहे कि वहयो साइटो प्लाजम एक्स आज जॉम प्लाजम पच्छी डॉटर शेल बनी सके पच्छी सोमेटो प्लाजम को रूप मां उन्च बनी पच्छी यादी के वहरा चेने नो डिविजन टेकिंग प्लेस नो रिप्रोडक्शन टेकिंग प्लेस साइटो प्लाजम एक्स आज चोमेटो प्लाजम तर जब ऑर अर्गैनिजम रिप्रोडक्शन गरना खोच्छा प्रोटोज जोन तिन्याइको साइटो प्लाजम टेक्स आज जॉम प्लाजम सो यूकर आय बुजियो, है ना, यो कंसेप्ट बुजी सके पाचे, अब आमी ले अगी को जम प्लाजम को थियोरी रा बाइनरी फिशन को थियोरी मिक्स वरे रहे रहे, अब आमरो के बन्छा, अब इन्याको अमरता को राज खुल्छा, के लुकार राखे गो छे तो इन्यार को जिम प्लाजम लिख्यी बनेति रुग्रल आजियोगाते हो, जिम ग्येसल्स मातत के होंचा, डेनरेशन पास आव प्लाजम अल्टिमेटली डिसिन्टेग्रेट भः रखे होंचा अमरे रहे शाना नो वने पचची ओं हर टेच कर लाइना टाну हमां somatic cells हरू deceneration हुझा somatic cells को deceneration हुझा जीक छा समेटो प्लाजम मा जुन जती प्रेणिने आम रोग भाईटल अर्गाइण सब क्यो हो somatic cells रहा हम रोग गयामेट्स है क्यों तोरा गयाम्मेट्स या ट्रांसफर हो रहा रहा है तोरा गयामेट अमर भना है गयमेट सिंप्ली के बाए घ्रांसफ़ों आगा हुआ है क् Compared to Pr joue के बनाये जैगट बनाये लिए त्यों जैगटको केस्ष दान सेकने मुद्पठ प्रांसफर ना? त्यों प्रैंससित्य ट्रांसफर ओंपी स्प्रीज तर्णा ओंटर वहा है chatter somatoplasm disintegrate ठिक्छा रerg proto zones को case मा की हुँँछ था इनी अरुको mother cell देखी जब डॉटर cell को development हुँँछ त emission tills Wilderm सर्गो केस मा की हुँँदे न इसपेशयली सुमाटो प्लाजम हरने ओन्धाखेडिं हामरों किन अमन Si that प्रोटोज ओन सरको केस माँ प्लाजम हरे को सिंप्लि केंड विल कैणीं UP दुमाटो बरेकड़ाउन हरे ऐचा को क्वाज अखाई ने माटोजोक अंगा union कンドवारेच और बन्लिक लिल लिख वायो अच्छहा ए कहिसंड लाइको खता,्योंजोंड प्रफुर सब स्कोजों धुमर्स षोच !!! आज धिशा !! यूदि लेुघ्ज्र इसे नहें विडियो लाएखे और में लाइक गरनुह वष्पिविच्ट चैनल माने लेखे आङे मैं जूद next one namaste